हेलो साथियों, मैं Advocate Anoop Upadhyay आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। साथियों, आज के लेक्चर में हम लोअर कोर्ट्स में जो डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो शब्दावली यूज होती है, मींस जो वर्ड्स, कुछ उर्दू के वर्ड्स होते हैं जिनका यूज डे टू डे होता है एंड डॉक्यूमेंट्स में प्रॉपर वो लिखे जाते हैं, बट हम उनको पढ़ने में कंफ्यूज होते हैं। तो आज का ये लेक्चर आम जनता के साथ साथ जो एडवोकेट्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, लॉ के स्टूडेंट्स हैं और आम जनता सभी के लिए यूजफुल है। आज हम बात करेंगे मैक्सिमम लोअर कोर्ट्स की बात करेंगे हम कि आज जो ये लोअर कोर्ट्स होते हैं इनमें जो वर्ड्स यूज होते हैं वो बड़े ही टिपिकल वर्ड्स यूज होते हैं। तो आज हम ऐसे कुछ वर्ड्स इसमें सीखेंगे जो कोर्ट्स में यूज होते हैं। तो आज हम बात करेंगे पहले वर्ड की, रकबा या क्षेत्रफल। मींस रकबा को क्या कहते हैं? क्षेत्रफल। और हम बात करें क्षेत्रफल को क्या कहते हैं? एरिया। कहने का मतलब किसी भी चीज के एरिया को अगर डॉक्यूमेंट्स में आप पढ़ेंगे, लीगल डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा हूं साथियों, तो रकबा वर्ड यूज होता है क्षेत्रफल की जगह पे। तो अगर हमें रकबा दिखता है तो उसका मतलब है क्षेत्रफल। फिर आती है बात सकूनत की, इसको हम कह सकते हैं रेजिडेंस। किसी भी चीज का रेजिडेंस, जैसे आपका कोई भी रेजिडेंस है तो उसे हम लीगल डॉक्यूमेंट्स में निवास के नाम से जानते हैं। फिर आगे चलेंगे, देन हम देखेंगे हलफनामा। साथियों अगर कोर्ट में जाएंगे आप कभी भी तो पहली वर्ड आता है हलफनामा देना पड़ेगा। हलफनामा का मतलब होता है शपथ पत्र और इंग्लिश में इसको कह सकते हैं एफिडेविट। क्या कह सकते हैं साथियों? एफिडेविट। आपके सामने भी है ये देखिए एफिडेविट। आपको एफिडेविट देना मतलब होता है हलफनामा। अगर हलफनामा दिख जाए डर मत जाइएगा साथियों। देन आता है बैनामा। बैनामा का मतलब होता है सेल डीड। क्या कह रहा हूं साथियों? सेल डीड को ही हम क्या नाम से जानते हैं? बैनामा। विक्रय पत्र, सेल डीड होता है। कई तरह के डीड्स होते हैं, मैं एक सेल डीड की बात कर रहा हूं। जैसे कोई भी व्यक्ति अपना, अ, कोई भी प्रॉपर्टी बेचता है तो कहता है बैनामा कराना है, मतलब बेचना है, किसी के नाम कराना है प्रॉपर्टी को, इसे सेल डीड के नाम से जानते हैं। फिर बात करेंगे इकरारनामा। इकरारनामा का मतलब होता है आपसी फैसला। जैसे एक व्यक्ति ने दूसरे से अपनी रजामंदी से कोई फैसला किया है, एग्रीमेंट किया है, तो उसे हम क्या कह सकते हैं? इकरारनामा। मींस एग्रीमेंट हम कह सकते हैं इसको। एग्रीमेंट का मतलब क्या हो गया? इकरारनामा। फिर तरमीम मतलब बदल देना या सुधार देना। मींस कोई भी चीज में अगर कोई भी डॉक्यूमेंट है, किसी भी चीज में कोई बदलाव है, कोई करेक्शन है, तो उस करेक्शन को चेंज करना किसी पर्टिकुलर चीज को, या फिर उसमें करेक्शन करना क्या कहलाता है साथियों? सुधार देना। फिर बात करेंगे हम बनाम। बनाम का मान, मतलब होता है के नाम। जैसे कई बार आपने कोई केस देखा होगा कि वर्सेस बीच में लिखा हुआ आता है। जैसे मोहिरी बीबी का एक केस है, मोहिरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष। क्या कह रहा हूं? मोहिरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष। अब जैसे इसका केस है तो इस केस में पूरे जो ये वर्सेज आता है इसी को ही बोलते हैं हम बनाम, और डॉक्यूमेंट में बनाम वर्ड्स यूज आता है तो डरिएगा नहीं। फिर आता है वल्दियत, पिता का नाम बताना means to to tell about the father's name is called वल्दियत इन उर्दू। फिर आता है जोजे, जोजे का मतलब होता है पत्नी, वाइफ। एंड बैशुदा मींस खरीदी हुई चीजें, जैसे आप कहते हैं बैशुदा है, यह प्रॉपर्टी बैशुदा है मतलब यह प्रॉपर्टी खरीदी हुई है साथियों। फिर आगे आता है काबिज। कभी भी कोई आप डॉक्यूमेंट पढ़ेंगे तो उसमें आता है काबिज है। काबिज है मतलब उस प्लॉट पे या उस प्रॉपर्टी पे, उस लैंड पे काबिज है मतलब आपका क्या है, कब्जा है, मींस आपका क्या है, पोजेशन है साथियों, क्या है, पोजेशन है। फिर उसके बाद आता है दीगर। दीगर का मतलब अन्य, कोई अन्य बात हो रही है जिसको हम कह सकते हैं अदर, तो उसको मतलब होता है दीगर। अब आता है वारिसान। वारिसान का मतलब क्या होता है, उत्तराधिकारी। अब मैं बात करूंगा उत्तराधिकारी, जैसे पिताजी की प्रॉपर्टी पे बेटे का हक होता है तो उसका उत्तराधिकारी कौन हुआ, उसका बेटा। मतलब फादर का, एक फादर का जो सन है वह सन अपने फादर के लिए उत्तराधिकारी है, जिसको हम कह सकते हैं सक्सेसर। क्या कह सकते हैं साथियों, उसको हम कह सकते हैं सक्सेसर मींस उत्तराधिकारी। फिर आता है फौत, मतलब कई बार डॉक्यूमेंट में, हालांकि अब इसका कम यूज होता है, बहुत कम यूज होता है, बहुत ही कम कोर्ट्स में इसको यूज करते हैं, फिर भी मौत को हम क्या यूज करते हैं, फौत के नाम से यूज किया जाता है। मींस किसी की डेथ हो जाती है तो उसको बोलते हैं फौत। देन हम बात करेंगे आज के रहन। रहन का मतलब होता है गिरवी। अब इस गिरवी की बात जब करेंगे तो गिरवी में भी कई तरह के टॉपिक्स आते हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं। जैसे मॉर्टगेज हो गया, क्या बोल रहा हूं, मॉर्टगेज हो गया, प्लेज हो गया, एंड अदर कई और भी होते हैं इसके जैसे के जैसे, वो सभी क्या किसमें कन्वर्ट होते हैं, गिरवी में कन्वर्ट होते हैं। फिर आता है बख्शिश। ये तो बहुत इजी वर्ड है, आप सभी को पता है, फिर भी इसको लिया गया है। बख्शिश मीन्स उपहार या दान देना, हम इसको कह सकते हैं गिफ्ट। कोई भी चीज जब गिफ्ट की जाती है तो डॉक्यूमेंट्स में लिया जाता है, बख्शिश वर्ड यूज किया जाता है साथियों। देन हम बात करेंगे साकिन। साकिन का मतलब होता है निवासी। निवासी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, रेजिडेंट। क्या कहते हैं साथियों, रेजिडेंट। जैसे यह निवासी कहाँ का है, यह निवासी Jodhpur का है, यह निवासी इलाहाबाद का है, यह निवासी लखनऊ का है, तो he is the resident of that place. तो ये साकिन वर्ड यूज होता है कि यह साकिन है कहाँ के, इस जगह के। देन आता है जमीन बेच देना, मतलब बै, किसी के कहते हैं ना बै कर देना, बै मतलब किसी को जमीन बेच देना, टू सेल द लैंड। क्या कर दिया आपने, सेल लैंड। क्या कह रहा हूं साथियों, सेल किसको किया जाएगा, लैंड को। तो सेल अगर हम लैंड को करते हैं तो उसके लिए वर्ड यूज होता है बै। देन आगे हम बात करेंगे हुदूद की। हदूद क्या होता है, सीमाएं। जैसे मैं किसी की बाउंड्री की बात कर रहा हूं कि ये बाउंड्री, इसकी सीमाएं कहां तक हैं, तो उसको हम यूज करेंगे हदूद वर्ड, और इसको कहते हैं बाउंड्री।
देन आगे चलते हैं साथियों, मिन जानिब। मिन जानिब का मतलब होता है की ओर से, जैसे किसी की तरफ से कोई चीज हो रही है तो हम बोलते हैं मिन जानिब। देन आगे चलेंगे बदस्तूर। बदस्तूर का मतलब क्या होता है साथियों? बदस्तूर का मतलब होता है हमेशा की तरह, और ये हाल, हाल का मतलब वर्तमान, जिसको हम बोल सकते हैं प्रेजेंट में क्या चल रहा है। देन बात करेंगे हम खुर्द। एक खुर्द होता है, एक कला होता है। खुर्द का मतलब होता है छोटा और कला का मतलब क्या होता है बड़ा, मीन स्मॉल एंड बिग। क्या कह सकते हैं हम इसको? स्मॉल एंड बिग। साथियों ये लेक्चर का मतलब ये है कि आपको कम से कम अगर आप कोई भी कोर्ट में जाते हैं तो किसी वर्ड को देख के डरे नहीं। इसका बहुत इजी अर्थ होता है जिसको आज हम समझ रहे हैं। तो खुर्द का मतलब छोटा और कला का मतलब होता है बड़ा। साथियों आपके सामने ये जो मैप दिख रहा है ये श्रीनगर का है। कहाँ का मैप है साथियों? यह श्रीनगर का मैप है। पहले क्या होता था, मैप जो मैप होता था किसी भी खेत का कपड़े पर बना होता था। मतलब कोई भी खेत है, आपकी जमीन है, जो जहां पे आपका खेत है, उस खेत का पूरा नक्शा एक कपड़े के ऊपर पूरा नक्काशी करके उस पर रख दिया जाता था, जिसे कहते थे कि सजरा पर्चा। क्या कहते थे? सजरा पर्चा। मतलब आपका पूरा जमीन का नक्शा एक कपड़े पर पूरा रख दिया गया है। आपके सामने ये जो नक्शा है ये है अपने श्रीनगर का। पूरे श्रीनगर के नक्शे को कपड़े के ऊपर देखिए पूरा ये नक्काशीदार जो भी किया जाता है। फिर आता है सजरा नसब। क्या कह रहा हूं साथियों? सजरा नसब मतलब भूमिदारों की वंशावली, वंश जो एक के बाद एक आता रहता है भूमिदारों की। मिन जुमला मतलब होता है मिला जुला भाग। ये थोड़ा सा गड़बड़ है साथियों। मिला जुला भाग का मतलब होता है कि उसके एक जैसा आसपास का, ठीक साथियों। फिर आगे हम बात करेंगे बेवा। आजकल ये ये बहुत ही कॉमन वर्ड है वैसे कि अगर मुस्लिम्स में अगर कोई भी औरत है जो विधवा हो जाती है तो उसको बोलते हैं विडो, मीन्स बेवा हुआ है वो। क्या कहते हैं? बेवा। इसको हम इंग्लिश में बोल सकते हैं विडो। तो ये बहुत ही इजी वर्ड है। देन पिताजी का नाम बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स में वल्द के रूप में यूज होता है। एंड आफ्टर दैट दुख्तर मतलब अपनी जो डॉटर होती है, क्या कह रहा हूं, डॉटर को दुख्तर के नाम से जाना जाता है। और कौमियत का मतलब कौम, अब तो ये तो बहुत इजी वर्ड है। कौमियत का मतलब होता है कि आप किस जाति से बिलोंग करते हैं, मींस आपकी कास्ट क्या है, ठीक है साथियों। देन हम आगे बढ़ेंगे मुतवली, ये बड़ा ही मुस्लिम लॉ, जब ये मुस्लिम लॉ की बात करेंगे तो उसमें एक वर्ड आता है मुतवली, मींस मुस्लिम धार्मिक संपत्ति का कर्ता, ठीक है साथियों। फिर उसके बाद काश्तकार कौन होता है? काश्तकार भूमि को जोतने वाला एवं काश्त करने वाला काश्तकार कहलाता है। मींस अ पर्सन जो कि एक भूमि को क्या कर रहा है, जोत रहा है और खेती कर रहा है, वह क्या कहलाता है, काश्तकार। देन हम बात करेंगे शामलात।
कोई भी लैंड है जो साथ, मतलब एक साथ है, दो व्यक्ति हैं, दो व्यक्तियों की एक कॉमन लैंड है, उन दोनों, उस कॉमन लैंड के वो दोनों मालिक हैं, तो मतलब कोई भी पार्टनरशिप में लैंड है तो उसे हम बोलते हैं शामलात में ये लैंड दी गई है। देन मुंदरजा मीन्स पूर्व लिखित या उपरोक्त, जैसा हम कहते हैं कि which is written above, written above मतलब होता है कि जैसा उपरोक्त लिखा गया है, कोई भी चीज जो अबोव लिखी हुई है मीन्स रिटन एज अबोव, हम ये ऐसे बोल सकते हैं रिटन एज अबोव, इसका मतलब होता है मुंदरजा। मुंदरजा मीन्स जैसा ऊपर लिखा गया है उसी के रेस्पेक्ट में नीचे बात हो रही है। देन हम आगे चलेंगे, बात चलती है राहिनी। राहिनी का मतलब होता है गिरवी देने वाला। क्या कह रहा हूं साथियों, कोई भी व्यक्ति जो गिरवी देता है वो राहिनी, और जो गिरवी लेता है वो मुर्तहिन कहलाता है। क्या कहता जाता है? मुर्तहिन। तो दो वर्ड याद रखिएगा साथियों, राहिन मतलब गिरवी देने वाला मींस हु गिव्स, एंड मुर्तहिन का मतलब होता है गिरवी लेने वाला, हु टेक्स। समझ में आया बात? हु गिव्स, तो एक गिवर होता है एंड एक टेक्स मीन लेने वाला। तो राहिन और मुर्तहिन दो वर्ड्स थे। देन हम बात करेंगे मुश्तरी मीन्स भूमि खरीदने वाला। कोई व्यक्ति जो परचेज करता है किसी लैंड को, a person who purchases the land is called मुश्तरी, मीन्स भूमि खरीदने वाला व्यक्ति मुश्तरी कहलाता है। और बाया, what is the meaning of बाया? बाया का नाम बाया नहीं है साथियों, बाया का मतलब होता है भूमि बेचने वाला। A person who sold his land is called बाया। देन आगे हम चलेंगे, लास्ट हमारा आज का वर्ड है मोहबैला। क्या बोलते हैं? मोहबैला। मोहबैला मीन्स होता है उपहार लेने वाला। जो व्यक्ति उपहार लेता है उसे क्या बोलते हैं? मोहबैला। और वही बात हम करेंगे उपहार देने वाला, जो व्यक्ति गिफ्ट देता है उसे हम बात करते हैं वाहिब। तो आज हमने दो ये जो लास्ट वर्ड पढ़े ये इंपॉर्टेंट है। मोहबैला का मीन्स होता है उपहार लेने वाला, और जो उपहार देता है उसे कहते हैं हम वाहिब। तो साथियों आज के इस लेक्चर में हम यहीं तक पढ़ेंगे। इसके बाद हम कुछ और भी वर्ड्स यूज करेंगे जो लीगल टर्म्स होते हैं, टर्मिनोलॉजीज होते हैं, उसके भी बारे में हम बात करेंगे। साथियों आज के लिए इतना ही। Have a nice day, thank you so much.